हाय दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ। दोस्तों, आप सभी सपने तो ज़रूर देखते होंगे। कुछ सपने अच्छे होते हैं, कुछ सपने बुरे होते हैं। क्या आप जानते हैं ये सपने हमारे भविष्य को बताने के लिए आते हैं? आइए हम आज जानते हैं कि अगर हम सपनों में शरीर के अंग देखते हैं तो उनका हमारे जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है, अर्थात वे सपने हमारे लिए शुभ होते हैं कि अशुभ होते हैं। इन बातों की जानकारी आज के वीडियो में मैं बता रही हूँ। तो अगर आपको सपने में दांत का गिरना दिखाई देता है तो यह अशुभ होता है। ऐसा जा मानते हैं कि यह सपना देखने पर आपको किसी झंझट का सामना करना पड़ेगा। इसका मतलब ये होता है कि आपके घर में भाई अथवा बहन को कोई परेशानी आने वाली है। दोस्तों, आपको सपने में यदि नाखून काटते हुए दिखाई देता है या आप खुद के नाखून काटते हैं तो यह एक अच्छा संकेत है। इसका मतलब है कि आपको सारे रोगों से छुटकारा मिलने वाला है, अर्थात आपकी कोई भी बीमारी अथवा कोई भी रोग हो उससे आपको छुटकारा मिलने वाला है। दोस्तों, अगर आपको सपने में हड्डी या हड्डी का ढांचा या हड्डियाँ दिखाई देती हैं तो इसका मतलब है कि आपको आपका रुका हुआ धन मिलने का संकेत होता है, अर्थात यह सपना आपके लिए शुभ होता है, आपको धन मिलने वाला होता है। अगर आप सपने में कटे हुए अंग देखते हैं, इससे आपको जल्द ही संतान की प्राप्ति होगी, वह आपकी संतान के लिए लाभकारी भी होगा। लेकिन अगर आप सपने में अपने ही कटे हुए अंग देखते हैं तो यह अशुभ है। इसका मतलब है कि जल्द ही आपके किसी परिजन की मृत्यु होने वाली है। दोस्तों, अगर आपको सपने में कटा हुआ सर दिखता है तो इसका मतलब है आपको चिंता, किसी तरह की परेशानी आने वाली है, अर्थात आपको किसी तरह की समस्या आने वाली है जो कि बुरे का संकेत होती है।